हेलो गाइस, सो ये मेरा first vlog है और इसमें मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि अपने घर का जो भी है दिखाने वाला हूँ। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले तो ये खिड़की को ओपन करते हैं। तो ये देखिए, इनका नाम है कुत्तू और ये खिड़की खोलने के लिए कब से बेचैन है। सो चलिए इनका खिड़की ओपन करते हैं। ये देखिए इनको कितना मज़ा आ रहा है बाहर देखने में। कुत्तू इधर देखिए। <laughs> क्या लग रहा है, कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है? इसमें बोलो।
अच्छा लगा।
<laughs> ये देखिए इनको बहुत अच्छा लग रहा है। ये हमारा खेत है, बाहर दिख रहा है, चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए ये चढ़ गए हैं खिड़की पे, इनको कितना मज़ा आ रहा है। पूरा रूम है और दरवाज़ा है और सब। इस पे मैं कभी कभार सिंगिंग करता हूँ। ये है मेरा माइक जो कि रखा रखा अभी इस पे कुछ काम नहीं चल रहा है, सो इसलिए इसको मैं ढक के रखा हूँ। खिड़की बंद कर रहे हैं, खोल रहे हैं। क्यों बंद कर रहे हो बच्चे, क्यों बंद कर रहे हो? चलिए गाइस रूम के बाहर चलते हैं, आपको दिखाते हैं पूरा घर, मेरा पूरा घर जो भी है, खेती। नो मत उख चुना है, जाओ लेके आओ। ये है गाइस पूरा घर है। ये it's my first vlog, so मैं थोड़ा सा नर्वस भी हूँ, उतना अच्छे से बोल नहीं पा रहा हूँ। ये मेरा खेत है, इसमें बहुत सारी सब्जियाँ बो दी गई हैं। ये देखिए आलू बोया गया है, आलू। और ये सामने शुगर केन गन्ना है जो काफ़ी मीठी है। और अभी हम लोग एक गन्ना तोड़ेंगे, उसको चूहेंगे।
और ये देखिए सामने से मेरा घर दिख रहा है आप लोगों को। ये पूरा खेत है। वो है मम्मी पापा बैठे हुए हैं खाट पे। मैं उनके सामने कुछ नहीं बोल पाया हूँ क्योंकि उन्हें लगता कि ये क्या कर रहा है। सो अभी यहाँ पे आके बोल रहा हूँ। ये मेरा पूरा खेत है। ये ताड़ का वृक्ष है जिसमें से ताड़ी उतरती है। और ये है शुगर कैन। सो अभी हम लोग शुगर कैन तोड़ेंगे और इसका रस निकालेंगे। सो अभी बाबू गया है लाने के लिए हंसुआ, जिससे हम लोग शुगर केन काटेंगे। वो देखिए धान था मेरा, धान रखा हुआ है, उसको पीट करके उसमें से जो भी है दाना निकाला जा रहा है। और ये दिखा सकता हूँ मैं आप लोगों को। ये देखिए जूम करने की कोशिश कर रहा हूँ, हो नहीं रहा है। ये देखिए धान है पूरा पूरा। अब उसको पीटा जा रहा है। इसके बाद उसमें से धान निकाल करके कुटा करके उसी का चावल बनेगा। और ये देखिए मेरा बगीचा है, अमरूद का पेड़ है दोस्तों। ये धान का जो पोरा जिसको बोलते हैं हम लोगों की लैंग्वेज में, तो पोरा रखा हुआ है, यहीं पे स्टोर किया जाता है, रखा जाता है, बाद में इनको पशुओं को खिलाया जाता है। ये देखिए आम है और अमरूद का पेड़ है और इसमें चना बोया गया है जो कि अभी जमा नहीं है। ये पपीता का पौधा है जो इस समय हरा हुआ है और अभी कुछ पक गए थे तो उनको तोड़ लिया गया था। देखिए गाइस, कुत्तू हंसुआ लेके दौड़ा हुआ आ रहा है और उसको शुगर केन चूना है। अभी देखिए आके खोदने लगा मिट्टी। मत मत खोदो, मत खोदो, आओ आओ आओ, आ जाओ, चलो शुगर केन काटो, आओ आओ। चलिए दोस्तों, तो मैं आप लोगों को एक इसमें से गन्ना काट रहा हूँ। अभी देखते हैं कितना मीठा है। सब गन्ना है। ये देखिए गन्ना गिर चुकी है, इसको अभी खेतों से काट रहे हैं। कौन सा गन्ना मीठा होगा ये भी इसमें पता करना होता है और नरम होगा। सो एक गन्ना मुझे दिख रहा है, दो गुट्टू काटो। सो अभी चलिए एक गन्ना आप लोगों को काट के दिखाता हूँ। ये वाला गन्ना ये सही लग रहा है, मोटा भी है और उतना सही नहीं लग रहा है क्या। बीच में देखिए फटा हुआ है, सो ये फटा हुआ उतना अच्छा नहीं होगा। सो हम वो दूसरा कोई चूज़ करते हैं, देखते हैं इसमें कौन सा सही है। कौन सा सही होगा। सो बाहर निकलते हैं, फिर कोई दूसरा चूज़ करते हैं। ये देखिए, तो फाइनली हम लोग इसी को काटते हैं। फाइनली हमने इसको काट लिया। हंसुआ पकड़ो। सो ये गुट्टू वो लेकर चल रहे हैं गन्ना, और इतना भारी है कि वो लेके जा नहीं पा रहे हैं। अभी कुछ दूर जाके वो गिरा देंगे। तो चलिए देखते हैं क्या करते हैं। तो इनका नाम तो वैसे जस्टिन है, लेकिन हम लोग प्यार से गुट्टू ही बुलाते हैं, अच्छा लगता है। देखिए देखिए गिरा दिए ना। <laughs> सही, गन्ना इतना मोटा बड़ा है कि <laughs> लेके जा नहीं पा रहे हैं। देखिए इधर देखो। <laughs> बहुत मीठी है गाइस, मज़ा आ गया, सुपर। पहले के लोग गन्ना चू करके रहते थे, खाना नहीं मिलता था, गन्ना ही चूते थे और आलू उबाल करके खाते थे, गन्ने का रस पीते थे और बिल्कुल स्वस्थ रहते थे, उनको कोई दिक्कत नहीं होती थी। फैसिलिटी हो गई है, इतने सारे भोजन है, फिर भी तरह तरह के परेशानी रोग लोगों को हो रहा है। और रोटी से क्या खा रहे हो?
पकौड़ी।
हमको तो नहीं दिया।
तुम तो।
<laughs> सो गाइस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक करें, क्योंकि इससे मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। ऐसे ही वीडियो में और भी आपके लिए लाता रहूँगा। Thanks for watching.